दोस्तों नमस्कार, मैं हूं आपके साथ में श्रवण चौहान। आप लगातार मुझे इस प्लेटफॉर्म पर देखते चले आए हैं और ख़ासतौर से आप देखते होंगे कि बहुजन समाज पार्टी यानी बसपा की जो खबरें हैं वो आपको हम प्रमुखता से दिखाते हैं। इसके अलावा आप ग्राउंड रिपोर्ट भी देखते होंगे। अभी आपको हम एक नई अपडेट बताने जा रहे हैं जो उत्तर प्रदेश से जुड़ी हुई है, ख़ासतौर से बहुजन समाज पार्टी से जुड़ी हुई है। और ये अपडेट इसलिए भी महत्वपूर्ण है, चर्चा करना इसलिए भी बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि बहुत ज़रूरी मुद्दे पे हम चर्चा करने वाले हैं। दरअसल आप देख रहे होंगे कि बहुजन समाज पार्टी के जो राष्ट्रीय महासचिव एवं राज्यसभा सांसद सतीश चंद्र मिश्रा है, वो लगातार ब्राह्मण सम्मेलन किए। इसके अलावा उन्होंने मंडल स्तरीय जनसभाओं को संबोधित किया। इसके अलावा अन्य गली मोहल्लों में जाके बहुजन समाज पार्टी को मजबूत करने के लिए लगातार वो अपने कदम बढ़ाते नजर आए। उन्हीं के साथ में एक नेता आप देखते होंगे, उन्हें जानते होंगे, जिनका नाम अभी मैं बताऊंगा, और साई की तरह काम करते थे और उन्हें बसपा राष्ट्रीय महासचिव एवं राज्यसभा सांसद सतीश चंद्र मिश्रा के हनुमान के रूप में भी जाना जाता है। हम बात कर रहे हैं nakul dubey की, जो पूर्व मंत्री हैं बसपा के और जो बसपा सुप्रीमो हैं और जो राष्ट्रीय महासचिव हैं, उनके बाद इनका नंबर आता है, यानी पार्टी में तीसरे नंबर के नेता ये माने जाते थे। और पता नहीं ऐसा क्या हुआ है कि बसपा सुप्रीमो जो mayawati जी हैं उन्होंने nakul dubey को पार्टी से निकाल दिया है और बताया है कि इनकी जो गतिविधियां हैं वो सही नहीं है, इसलिए इन्हें बाहर का रास्ता दिखाया जा रहा है। लेकिन अगर nakul dubey की बात किया जाए तो मैं nakul dubey को बहुत ही पर्सनली तौर से जानता हूँ और मैं उनके साथ में करीबन आठ से नौ महीने आ, साथ में चला भी हूँ और वो कैसे बसपा पार्टी को मजबूत करने के लिए कदम उठाते थे इस बारे में भी हम उनको बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं। अभी आपको बताएं कि जो nakul dubey जी हैं वो क्या करते थे कि जो बसपा राष्ट्रीय महासचिव एवं राज्यसभा सांसद जब ब्राह्मण सम्मेलन कर रहे थे तो ऐसी जो जनसभाएं संबोधित करते थे उससे पहले वो उस पूरी जनता को संबोधित करते थे और जनता में जोश पैदा करने का काम nakul dubey करते थे। और अगर जिंदाबाद और या पार्टी की बात और अगर भारतीय जनता पार्टी और समाजवादी पार्टी पर निशाना साधने की बात की जाए तो nakul dubey इसमें बिल्कुल भी पीछे नहीं रहते थे। ऐसे ऐसे बयान देते थे कि लोगों में जोश पैदा हो जाता था और nakul dubey जिंदाबाद और बसपा सुप्रीमो mayawati जिंदाबाद। इसके अलावा जो बसपा के राष्ट्रीय महासचिव सतीश चंद्र मिश्रा और कपिल मिश्रा हैं उनके जिंदाबाद लगने लगते थे। लेकिन ऐसा क्या हुआ कि nakul dubey को बसपा सुप्रीमो mayawati ने पार्टी से निष्कासित कर दिया। इसके पीछे बहुत सी प्रतिक्रियाएं हैं, बहुत से लोग जो है खुश भी हो रहे हैं और कुछ लोग तो ये कह रहे हैं कि जो nakul dubey हैं वो पार्टी में ब्राह्मणवाद पैदा कर रहे थे, सतीश चंद्र मिश्रा ब्राह्मणवाद पैदा कर रहे थे, इसलिए बसपा सुप्रीमो का ये अहम कदम है, अच्छा कदम है। लेकिन मेरे ख्याल से देखा जाए तो जो nakul dubey हैं उनके कहीं ना कहीं आ, हम जहाँ तक कि नोटिस किए हैं उनके बहुत से ऐसे व्यक्ति हैं, ऐसे वोटर्स हैं, ऐसे सपोर्टर्स हैं जो उनके लिए जान भी न्यौछावर करने को तैयार रहते हैं। इसके अलावा अगर दूसरी बिंदु की बात की जाए तो बहुत से ऐसे जनपद हैं जहां पर उनके बहुत ही मजबूत और बहुत ही प्रभावशाली ब्राह्मण चेहरे उनके साथ में खड़े नजर आते हैं। यूँ कहा जाए कि बहुत से देवस्थान है जो मंदिर जो मंदिर होती हैं, देवस्थान होते हैं, वहाँ पे भी जो पुजारी हैं बड़े-बड़े, वो भी nakul dubey को बहुत ही अच्छी तरीके से जानते हैं। तो फिलहाल nakul dubey को बसपा सुप्रीमो mayawati ने बाहर का रास्ता दिखा दिया है, यानी पार्टी से उनकी जो सेवाएं हैं उस, उनको मुक्त कर दिया है। यानी आप समझ सकते हैं कि उनको बाहर का रास्ता दिखाया गया है, यानी पार्टी से उन्हें निकाल दिया गया है। अब बारी ये है कि आप लोग अगर ये पूरी वीडियो यहाँ तक देखे हैं तो इस वीडियो को आप लोग सबसे पहले तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। उसके बाद आप इस वीडियो के नीचे जो कमेंट बॉक्स है उसमें आप अपना अपनी प्रतिक्रिया देंगे ताकि हम उसको पढ़ें और उस पर भी एक हम खबर बनाएंगे और उस पर क्या होता है, कैसे होता है और आप क्या सोच रहे हैं, अच्छा हुआ, ख़राब हुआ, या जो भी आपके दिमाग में प्रतिक्रियाएं चल रही हैं नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालें ताकि हम वो कमेंट जनता के सामने भी ला सकें। और अगर आप बसपा से जुड़ी जो खबरें हैं वो देखना चाहते हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। मैं हूं आपके साथ में श्रवण चौहान। बहुत बहुत धन्यवाद। जय भीम, नमो बुद्धाय।